हेलो बच्चों, welcome back. कैसे हो आप लोग? तो आज का हमारा टॉपिक है adiabatic process की एडियाबैटिक चेंज क्या होता है, adiabatic process को कैसे समझेंगे, क्या इसकी इक्वेशन है, विद एग्जांपल एक छोटा सा प्रैक्टिकल भी करके दिखाएंगे आपको। एडियाबैटिक चेंज का आपके सामने दिखाएंगे कि एडियाबैटिक चेंज देखने में कैसा लगेगा, आपको क्या फ़र्क लगेगा, कौन कौन चेंज होता है, कौन चेंज नहीं होता। छोटी छोटी सी मगर मोटी मोटी सी बातें आज हम सारी करने वाले हैं adiabatic process से रिलेटेड। तो चलिए पहले तो समझते हैं डेफिनेशन, जो कि सबको पता होगी। तो डेफिनेशन ये कहती है adiabatic process की कि वो प्रोसेस, ऐसा प्रोसेस जिसमें हीट का एक्सचेंज, जिसमें हीट का चेंज जीरो हो, मतलब हीट का कोई भी चेंज ना हो रहा हो, तो ऐसे प्रोसेस को adiabatic process बोलते हैं। सिंपल और स्पष्ट लफ्जों में इसको adiabatic process बोलते हैं। एग्जाम्पल, अब adiabatic process को होने के लिए दो कंडीशंस चाहिए। adiabatic process हो इसके लिए दो कंडीशंस नेसेसरी हैं। तो सबसे पहली कंडीशन तो ये होती है कि जो आपका बाउंड्री है, जो आपकी बाउंड्री है, बाउंड्री है वो डायाथर्मिक नहीं होनी चाहिए, वो डायाथर्मिक नहीं होनी चाहिए, या मैं दूसरा बोलूं वो एडियाबैटिक होनी चाहिए। वो क्या होनी चाहिए? एडियाबैटिक होनी चाहिए। फिर वही बात, एडियाबैटिक ऐसी बाउंड्री होती है जो प्रॉपरली इंसुलेटिंग हो, जो प्रॉपरली इंसुलेटिंग हो। इंसुलेटिंग मतलब मेरे पास एक सिस्टम है ऐसा, ये सिस्टम रहा, ये बॉक्स रहा, इसकी बाउंड्री प्रॉपरली इंसुलेटिंग होनी चाहिए। ये बाउंड्री है जो, ये एडियाबैटिक या प्रॉपरली इंसुलेटेड। इंसुलेटिंग का मतलब कुछ नहीं हुआ कि अगर यहाँ पर टेम्परेचर टी है, यहाँ पर टी वन है, इन दोनों का टेम्परेचर अगर ये T one greater than T है तो ऐसा नहीं होना चाहिए थोड़ी देर में ये भी टी हो जाए। नहीं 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 नहीं, यहाँ से हीट अंदर नहीं आनी चाहिए, यहाँ से हीट बाहर नहीं जानी चाहिए, कोई अंदर से बाहर नहीं आ सकता, अंदर से बाहर नहीं जा सकता। ऐसे प्रोसेस को कोई कौन, हीट, ऐसे प्रोसेस को हम adiabatic process बोलते हैं। अगर डायाथर्मिक बाउंड्री, डायाथर्मिक बाउंड्री का मतलब होता कि यहां से हीट जा सकती थी, वहां से हीट आ सकती थी, ऐसी बाउंड्री को डायाथर्मिक बोलते हैं। तो वो नहीं होनी चाहिए, होनी क्या चाहिए? एडियाबैटिक होनी चाहिए। दूसरा केस, दूसरा कंडीशन एडियाबैटिक होने के लिए कि जो चेंज होगा, चेंज होगा, हम किसकी बात कर रहे हैं अभी के लिए? अभी हम गैसेस की बात कर रहे हैं ना। जो चेंज होगा यानी गैसेस की कंप्रेशन होगी या एक्सपेंशन होगी, ठीक है, हमारे सिलेबस में गैसेस का ज़्यादा लेना देना है, ठीक है, फ्लूइड्स की बात करते हैं तो फ्लूइड या तो कंप्रेस होगा या एक्सपेंड होगा। ये जो कंप्रेशन और एक्सपेंशन है गैसेस की, ये, ये स्लो नहीं होनी चाहिए, ये प्रोसेस स्लो ना हो, ये फास्ट हो, एकदम से कंप्रेस हो, एकदम से फास्ट हो, एकदम से कंप्रेस हो, एकदम से, अ, एक्सपैंड हो, एकदम से एक्सपैंड हो, एकदम से कंप्रेस हो।
स्लो प्रोसेस नहीं होना चाहिए। स्लोली स्लोली होगा तो हीट को ट्रांसफर करने का टाइम मिल जाएगा। एकदम हीट बाहर से अंदर जाएगी, एकदम बाहर से अंदर, अंदर से बाहर होती रहेगी। अगर प्रोसेस स्लो होगा, अगर प्रोसेस स्लो होगा, अगर प्रोसेस स्लो हो, अगर प्रोसेस स्लो हो तो उसको बोलते हैं क्वाजी स्टैटिक प्रोसेस। सुना होगा आपने, उसको बोलते हैं क्वाजी स्टैटिक प्रोसेस। ये नहीं होना चाहिए, मतलब प्रोसेस क्वाजी स्टैटिक नहीं होना चाहिए। अगर आप एडियाबैटिक चेंज लेकर आना चाहते हो, आप चाहते हो अंदर की हीट बाहर, बाहर की हीट अंदर, ऐसा ना हो तो प्रोसेस क्वाजी स्टैटिक ना हो, फास्ट प्रोसेस हो, फास्ट प्रोसेस हो, इसको बोलते हैं एक adiabatic process. Adiabatic process, adiabatic process में होगा क्या? देखो ऑब्वियसली आप कंप्रेस करोगे, एक्सपेंड करोगे तो प्रेशर और वॉल्यूम दोनों चेंज होंगे, दोनों चेंज होंगे, है ना। प्रेशर और वॉल्यूम चेंज। अरे यार मैं एक्सपेंड कर रहा हूं गैस को, एक कंटेनर में, एक बोतल में गैस है, अब एग्जांपल भी करके दिखाऊंगा, बोतल में गैस है, मैंने इसको ऐसे प्रेस कर दिया, मैंने दोनों से प्रेस कर दिया तो अंदर वाली गैस कंप्रेस हो जाएगी। इसको दोनों तरह से ऐसे पिचका दिया, बोतल को ऐसे पिचका दिया तो अंदर वाली गैस क्या हुई, कंप्रेस हुई। कंप्रेस हुई तो वॉल्यूम चेंज हुआ, वॉल्यूम मतलब मैंने फोर्स लगा तो प्रेशर भी चेंज हुआ होगा। ऑब्वियसली, ऑब्वियसली adiabatic process में टेम्परेचर भी चेंज होगा, टेम्परेचर भी चेंज होगा। तो सर हीट चेंज, हीट का आप बोल रहे हो जीरो, हीट का चेंज मतलब ये बाउंड्री एडियाबैटिक है यार, अंदर अंदर तो टेम्परेचर चेंज हुआ, इस टेम्परेचर का बाहर से कोई लेना देना नहीं है। अंदर का टेम्परेचर तो चेंज होगा यार, ऑब्वियसली एक्सपेंड करो, कंप्रेस करोगे, प्रेशर चेंज होगा, वॉल्यूम चेंज होगा, प्रेशर कम ज्यादा लगाओगे वॉल्यूम चेंज होगा, वॉल्यूम चेंज कम ज्यादा होने से टेम्परेचर पे भी फर्क पड़ेगा। बट वो टेम्परेचर ऐसा नहीं होगा कि धीरे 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 अंदर का टेम्परेचर बाहर के साथ धीरे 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 प्रोसेस हो रहा हो तो सेम लेवल पे, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो अंदर एक बार टेम्परेचर बढ़ गया बढ़ा रहना चाहिए, अंदर एक बार टेम्परेचर कम हो गया तो कम रहना चाहिए। क्लियर हो रही है मेरी बात? इसको बोलते हैं adiabatic process. दो कंडीशंस इसके लिए जरूरी है, उसको याद करके रखो। अब बात करते हैं हम एग्जाम्पल्स की। अब हम बात करते हैं examples of adiabatic process. Examples of adiabatic process ढेर सारी हैं, आप अपने आसपास देखते होंगे। सबसे कॉमन एग्जाम्पल, सबसे कॉमन एग्जाम्पल आपने टायर बस्टिंग देखी होगी, चलते चलते ट्रक का टायर बस्ट कर गया, साइकिल का टायर नहीं बस्ट करता जल्दी जल्दी से, हालांकि कर सकता है, है ना, बट फिर भी टायर के, ट्रक के टायर बहुत बस्ट हो गए। ये भी क्या है, adiabatic process हो रहा है। तो हम बात कर रहे थे टायर बस्टिंग एक adiabatic process है। धीरे धीरे प्रेशर बढ़ने से, प्रेशर बढ़ने से क्या होता है, वॉल्यूम में चेंज होगा, वॉल्यूम में चेंज होने से टेम्परेचर में चेंज होगा, तो इतना टेम्परेचर अंदर बढ़ जाता है वो हीट का ट्रांसफर नहीं हो पाता अंदर और बाहर से, कि जो टायर के अंदर टेम्परेचर हो गया वो बाहर के मुकाबले काफी ज्यादा हो गया, अब वो टेम्परेचर का ट्रांसफर नहीं हो पा रहा, टेम्परेचर का ट्रांसफर बाहर नहीं हो पा रहा क्योंकि एडियाबैटिक वॉल है, तो वो धीरे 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 इतना, अ, उसमें वो बर्स्ट हो जाएगा। अब वो इतना टेम्परेचर नहीं स्टोर कर पा रहा, इतना प्रेशर नहीं स्टोर कर पा रहा, तो वो एडियाबैटिक यानी टायर बर्स्ट कर जाता है। और अच्छी एग्जाम्पल, और अच्छी एग्जाम्पल आप किसी बॉटल में, आप किसी बॉटल में सडन कंप्रेशन और एक्सपेंशन कर दो गैस की, सडन कंप्रेशन या एक्सपेंशन कर दो, या एक्सपेंशन कर दो किसकी, एक, एक बॉटल में गैस भरकर उसकी एडियाबैटिक वॉल हो। देखो हम, हम मैं भी एक तुम्हें प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, एक, एक वीडियो दिखाऊंगा, एडियाबैटिक वॉल हो। अब वो, वो बॉटल है दो लीटर की पेप्सी की, वो उसकी वॉल एडियाबैटिक भी नहीं है, बट क्योंकि उसका टेम्परेचर इतना फर्क पड़ा है, हमने कुछ नहीं किया। हम क्या कर रहे हैं, आप देख रहे होंगे एक वीडियो में हमने क्या किया है, एक बॉटल में गैस है, हमने क्या किया, गैस दिखाने के लिए तुम्हें, तुम्हें गैस दिखाने के लिए मैंने एक अगरबत्ती का उपयोग किया कि तुम्हें गैस दिखती रहे उसमें ना, ऐसे तो गैस तो है ही, तो हमने एक अगरबत्ती अंदर डाली, उसके अंदर थोड़ा सा वाटर है, कंप्रेशन के लिए चाहिए मेरे को, तो गैस भर गई है। अब हम क्या करेंगे, इसको सडन कंप्रेशन देंगे। इस, इस, इस वीडियो को देख रहे होंगे तुम लोग, तो इसको सडन कंप्रेशन देंगे, सडन, सडनली कंप्रेस कर देंगे, एकदम कंप्रेस करोगे, एकदम कंप्रेस करने से प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर तीनों बदलेंगे। बट क्योंकि बॉटल की वॉल एडियाबैटिक है, ये हीट ट्रांसफर अंदर बाहर नहीं होगा, अंदर बाहर नहीं होगा, तुम देखो सडन कंप्रेस करोगे, सडन कंप्रेस करोगे उसका टेम्परेचर बढ़ेगा, अंदर गैस का टेम्परेचर बढ़ने से अभी तो देखो धुआं धुआं सा दिख रहा होगा, पहले, पहले क्या होगा, पहले सिर्फ धुआं धुआं दिखेगा आपको बॉटल में, सिर्फ धुआं धुआं दिखेगा। जब आप उसको सडनली कंप्रेस करोगे तो वो धुआं हल्का सा गायब हो जाता है, ज्यादा धुआं भर रखा हमने, हल्का सा धुआं गायब हो जाएगा, थोड़ा वाइट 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 सा, मतलब, अ, आपको ट्रांसपेरेंट टाइप सा हो जाएगा। अभी ज्यादातर वो ट्रांसल्यूसेंट है, समझ रहे हो। तो ये क्या हो रहा है, ये adiabatic process हो रहा है। ये भी हीट का ट्रांसफर बॉटल के अंदर से बाहर, बाहर से अंदर नहीं हो पा रहा। सडन कंप्रेशन, ये जो सेटिंग, सेकंड एग्जांपल दे रहा हूं मैं, सडन कंप्रेशन, मैं कंप्रेस कर रहा हूं एकदम, देखो एक मैं एकदम कंप्रेस कर रहा हूं तो क्या होता है, उसका टेम्परेचर बढ़ता है, छोड़ देता हूं एकदम तो कंप्रेसर डाउन होता है, तो वो पुरानी कंडीशन में आ जाता है अपना वो जो फ्लेम है, फ्लेम कह रहा हूं सॉरी, धुआं है, समझ रहे हो। तो ये एग्जाम्पल है आपका किसका, adiabatic process का। क्या है ये, adiabatic process. एक और इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं, adiabatic process के लिए आपको PV raise to the power gamma is equal to one, ये इक्वेशन चलती है, ये adiabatic process की इक्वेशन। जब भी एडियाबैटिक का वर्क डन निकाल लेंगे, वर्क डन निकाल लेंगे इन adiabatic process, अगली वीडियो में करने की कोशिश करेंगे, अभी नहीं कर रहे, तो उसमें आप ये इक्वेशन लगाओगे, P V raise to gamma क्या है, gamma C P by C V, वही गामा है। तो ये एक adiabatic process की इक्वेशन होती है। आप कई लोग बोलते हैं सर प्रेशर और टेम्परेचर की फॉर्म में लगाओ, P V is equal to N R T लगाकर इस, इसको वी को एन, आर टी से रिप्लेस कर दो, तो इक्वेशन आती P gamma minus one T gamma is equal to constant, is equal to one लिख दिया, इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट होती है, इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट।
ठीक है, कांस्टेंट होती है, सॉरी वन नहीं होता, कांस्टेंट होता है। तो ये एक adiabatic expansion, ऐसा लिख लो ऐसा लिख लो, जैसी तुम्हारी इच्छा वैसा लिख लो। तो होपफुली आपको, मुझे लगता है एक्सपेरिमेंट से भी आपको समझ में आया होगा कि ये adiabatic process कैसा होता है, कैसे चेंज होता है, कैसे प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर में फर्क पड़ता है। हीट का लॉस या ट्रांसफर नहीं होना चाहिए यार, बाउंड्री से अंदर बाहर हीट नहीं जानी चाहिए, ठीक है। तो ये होता है adiabatic process. तो हम मिलते हैं अगले टॉपिक में, तब तक तक पढ़ते रहिए, एंजॉय करिए। ऑल the very best बच्चों, बाय बाय।